नमस्कार दोस्तों मेरा नाम सुभास है और आप सभी का स्वागत करता हूं सुभास टोक यूट्यूब चानल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने यूट्यूब चानल पर चैनल बेनर कैसे बना सकते हैं और आप अपने YouTube चैनल पर चैनल बेनर को कैसे सेट कर सकते हैं अक्सर दोस्तों बहुत सारे नियू यूटीवर जो होते हैं वो अपना फर्स्ट टाइम जैसे ही चैनल क्रियेट करते हैं उसके बाद उनका बन में कंफ्यूजन हो जाता है कि हम अपने चैनल बेनर को कैसे सेट करें या फिर कैसे बनाए उसका एक्च्वल साइज क्या होगा ताकि हमारा जो है चैनल का बेनर सही से दिखे जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं यह हमारा चैनल है और इस चैनल का जो बेनर है कितना अच्छा से फिट हुआ है मोबाइल से देखने से कुछ इस परकार से दिखेगा तो दोस्तों इसका साइज क्या होगा इसको कैसे बनाना है इसको सेट कैसे करना है इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी बताने वाला हूँ तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप एक यूट्यूबर है और आपने एक नया चैनल इस्टार्ट किया है और अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा लेकिन इस वीडियो को आप लाश्ट तक जरू देखिएगा ताकि इसमें पूरी जानकारी आपको सही समझ से पता चल जाए तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो वीडियो को सुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ चानल पर अगर आप पहली बारा है तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी जरू दबा दीजेगा तो चलिए सुरू करते हैं तो दोस्तो अगर आपको अपने चानल का बैनर बनाना है यहां पर इमेज साइज सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद कस्टम में जाने के बाद यूट्यूब चैनल बेनर को सेलेक्ट करेंगे उसके बाद ओके करेंगे तो यह हमारा जो साइज यहां पर आ गया है एक अच्छा से यहां पे सेट हो गया है इस प्रकार से हम अपना यूट्यूब चैनल का बेनर को बना सकते हैं अब दोस्तों यहां पर आपको अपना सारा कुछ information दे सकते हैं, please subscribe for more videos लिख सकते हैं, तो जो भी जानकारी आपको लिखना है, आप यहाँ पर लिखेंगे, तो इसके लिए आपको पता होगा, अगर आप YouTuber हैं, आप thumbnail create करते हैं, तो आपको पता होगा, कि आप इस application पर कैसे काम कर सकते हैं, इस application का नाम आपको बता दूँ, pixel lab है, इस application से आप बहुत ही सुन्दर सुन्दर, जो है thumbnail बना सकते हैं, चाहे winner हो या फिर logo बना सकते हैं, तो जैसा कि आपको पता होगा हमारा channel का नाम है सुभा स्टॉक, तो कुछ इस परकार से सुभा स्टॉक मैंने लिखा है, यहाँ पर हम इसे done करेंगे, उसके बाद हम इसे बिठा देंगे, कहीं भी आप इसे set कर सकते हैं, तो आप चाहे इसे कहीं भी set कर सकते हैं, कुछ इस परकार से, उसके बाद आप अच्छे से इसको color matching कर सकते हैं, यहाँ से आपको बहुत सारे option मिल जाएंगे, आपको पता है जो भी आपको color set करना है, कुछ इस परकार से आपको अपना color को set करना है, उसके बाद जो भी आपके पास photo png है, इसमें आपको लगा लेना है, तो दोस्तो जितना चाहिए आप अपना design कर सकते हैं, अलग-अलग color matching कर सकते हैं इस application की मदद से, सिर्फ में आपको दिखा दिया हूँ इस application पर कि कैसे आप अपना channel के लिए एक banner बना सकते हैं, आपको जो भी design करना है आप बहुत ही आसानी से design कर सकते हैं, उसके बाद save वाले button पर किलिक करके आप इसे set कर सकते हैं, तो कुछ इस परकार से दोस्तो आपको क्या करना है, कुछ इस परकार से आपको यहाँ पर बना लेना है, आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है, उसके बाद customize channel पर आपको click करना है, कस्टमाई channel पर जैसे आप click करेंगे, आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा, उसके बाद banner पर आप यहाँ पर click किजेगा, एक pencil का icon आएगा, इस pencil पर click करके आप देख सकते हैं, आपे दो option आएगा, एक edit links और एक edit channel art, तो channel art पर click करके आप उसे change कर सकते हैं, या फिर अगर आपका set नहीं है, तो set कर सकते हैं, तो कुछ इस प्रकार से आप बहुत ही असानी से channel banner बना करके, अपने channel में set कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा channel banner, तो अगला वीडियो में आपको बताऊंगा, कि आप logo कैसे बना सकते हैं, अगला वीडियो में आपको बताऊंगा, कि आप अपने YouTube channel के लिए एक सुन्दर सा logo कैसे बना सकते हैं, और साथ ही दोस्तो आप कैसे set कर सकते हैं, उसका size क्या रहेगा, आज कि इस वीडियो में बस इतना ही,